Hey guys, welcome to our channel. तो कैसे हो आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ papaya Face Pack. तो गाइस आप सभी को पता होगा papaya हमारे बॉडी के लिए कितना ज़्यादा बेनिफिट देता है। तो उसी तरह ही हम अगर हम इसे अपने फेस पर लगाएंगे तो गाइस उतने ही ज़्यादा ये हमें बेनिफिट्स प्रोवाइड करेगा। Papaya Face Pack हम घर पर इजीली बना सकते हैं। वैसे तो मार्केट में काफ़ी ज़्यादा फेस पैक हैं papaya के, और papaya जेल भी है, बट गाइस आज हम होममेड फेस पैक बनाएंगे। इसका बेनिफिट हमारे स्किन के लिए गाइस खुद ब खुद आप नोटिस करोगे कितना ज़्यादा बेनिफिट देता है। Papaya खाने से गाइस हमारे हमारी बॉडी भी हेल्दी रहती है और फेस पर लगाएंगे तो गाइस काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हमें ये प्रोवाइड करेगा। तो फर्स्टली हम इसके बेनिफिट्स की बात कर लें तो गाइस इसमें हाई लेवल में vitamin A, C and E होता है जो कि हमें हार्ट डिसीज़ जैसी प्रॉब्लम से दूर रखता है। अगर आपके कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया है तो उसे ये दूर करने में हेल्प करता है। अगर आपकी स्किन ड्राई है, फ्लेकी है तो उसे रिमूव करने में हेल्प करता है और आपकी स्किन को काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चराइज रखता है। अगर आपके फेस पर काफ़ी ज़्यादा सन tanning हो गई है तो उसे रिमूव करने में भी हेल्प करता है। acne है, डार्क सर्कल्स हैं एंड अदर इशू हैं गाइस, उसे रिमूव करने में हेल्प करता है। ट्रस्ट मी, अगर आप फेस पैक लगाओगे तो आप खुद ब खुद नोटिस करोगे कि आपके फेस को कितना ज़्यादा ये मॉइस्चराइज रखता है, क्लियर रखता है। तो गाइस ये फेस पैक मैंने लगाया था, उसके बाद आप देख सकते हो मेरी स्किन कितनी ज़्यादा क्लियर एंड सॉफ्ट लग रही थी। सो गाइस अब हम बनाएंगे इसका फेस पैक। तो इस तरह से मैंने बाउल में पीसेस कट करके papaya ले लिया है। तो इस तरह से आपको इसके पीसेस कट करने हैं। तो इसमें मैं ऐड करूँगी एक चम्मच बेसन। तो ये ऑप्शन है, अगर आपके पास बेसन नहीं है तो आप इसकी जगह ऑरेंज पील पाउडर भी ऐड कर सकते हो। और इसमें मैं ऐड करूँगी एक चम्मच Honey. तो इस तरह से आपको इसे अच्छे से मिक्सअप कर लेना और एक smooth पेस्ट बना लेना है। या तो आप इसे ग्राइंड भी कर सकते हो, तो मैं इसे स्पून की हेल्प से ही अच्छे से मैश कर लूँगी। तो इस तरह से आपको इसे स्पून की हेल्प से अच्छे से मैश कर लेना है और एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेना है। तो मैं इसका अच्छे से पेस्ट बना लूँगी मिक्सअप करके। आप चाहो तो इसका डायरेक्ट papaya Face Pack भी अपने फेस पर अप्लाई कर सकते हो। तो गाइज़ ये देख सकते हो आप कितना स्मूथली बन गया है ये फेस पैक। तो अब मैं अपने फेस पर अप्लाई करूँगी। तो आप देख सकते हो मेरी स्किन कितनी ज़्यादा डल लग रही है क्योंकि मेरे फेस पर काफ़ी ज़्यादा tanning भी हो रही थी। तो इस तरह से मैं अपने फेस पर इसे अप्लाई कर लूँगी। जिस टाइम आप इसे अप्लाई करते हो ना फेस पैक को, तो फर्स्टली आपको अपना फेस अच्छे से वॉश कर लेना है, then इसे अप्लाई करना है। तो आप देख सकते हो मेरी स्किन काफ़ी ज़्यादा टैन लग रही थी। तो इस तरह से आपको इसे अपने फेस पर इसे अप्लाई कर लेना है। गाइस मसाज करते हुए अप्लाई करना है और papaya का आप रिजल्ट खुद ब खुद नोटिस करोगे कि आपकी स्किन को कितना ज़्यादा ये सॉफ्ट बना देता है ये वाला फेस पैक। फ्रूट चाहे कोई भी हो आपके घर पे थोड़ा बहुत रख के उसका फेस पैक बना सकते हो क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हमें ये प्रोवाइड करता है। तो इस तरह से आपको इसे अपने फेस पर अप्लाई करना है। इस फेस पैक को मैंने अपने फेस पर अच्छे से अप्लाई कर लिया, तो इसे मैं 10 मिनट के रखूँगी ड्राई होने के लिए। ड्राई हो गया है तो इस तरह से मैं अपने फेस पर जो थोड़ा बहुत रह गया था ना papaya मेरे फेस पर जो अच्छे से ड्राई नहीं हुआ है, तो इसे मैं अच्छे से अपने फेस पर मसाज कर लूँगी। तो इस तरह से आपको अपने फेस पर अच्छे से मसाज करनी है। अगर आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा लूज़ है तो इस तरह से ये टाइटन अप भी करता है आपकी इस फेस को, तो इस स्किन सॉरी स्किन को। तो इस तरह से आपको इसे अपने फेस पर अच्छे से मसाज कर देनी है। तो गाइस मैं कम से कम चार से पाँच मिनट के लिए अपने फेस को अच्छे से मसाज कर लूँगी, क्योंकि इसकी जितनी भी गुडनेस थी वो मेरे फेस पर आएगी और इससे हमें और भी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो इस तरह से आपको इसे अपने फेस पर मसाज करनी है। तो गाइस इस तरह से आपको अपने फेस को मसाज करनी है। आप चाहे तो और भी स्टेप्स फॉलो कर सकते हो, आप जितना टाइम दे सकते हो फेस मसाज को उतना आपको देना है। मैं इसे आप दो से तीन मिनट के लिए एज it is रहने दूंगी, देन अपना फेस ठंडे पानी से वॉश कर लूँगी। गाइस मैंने बिल्कुल chilled water से अपना फेस वॉश किया था। अगर आपके ओपन पोर्स की प्रॉब्लम है ना, तो ठंडा पानी हमारे फेस को जो ओपन पोर्स होते हैं उसे मिनिमाइज़ करने में हेल्प करता है। देन इसके बाद मैं करूँगी अपने फेस को मॉइस्चराइज। आपको ये स्टेप कभी भी स्किप नहीं करना है। आप चाहे कोई भी फेस पैक लगा लो, आपको हमेशा अपने फेस को मॉइस्चराइज ज़रूर रखना है। तो इस तरह से मैं अपने फेस को मॉइस्चराइज कर लिया है। तो अब मैं यूज़ करूँगी लिप बाम। तो आप कोई भी अपने फेवरेट कोई भी लिप बाम यूज़ कर सकते हो। तो इसे मैंने मार्केट से लिया था तीस रुपये में, तो आप कोई भी अपना फेवरेट लिप बाम यूज़ कर सकते हो। तो गाइज़ आप रिज़ल्ट खुद ब खुद देख सकते हो, मेरी स्किन कितनी ज़्यादा हाइड्रेटेड लग रही है, क्लियर लग रही है। पहले मेरी स्किन फेस पर कितनी ज़्यादा tanning थी, तो गाइज़ ये tanning को भी दूर करता है और आपके फेस को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स देता है। तो गाइज़ ये थी मेरी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना मत भूलना। और आप इस फेस पैक को वीक में टू टाइम्स जरूर अप्लाई कर सकते हो। तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।